आज हम बात करने वाले हैं, अगर आपके फ़ोन पर कॉल आता है बट कॉल आपकी फुल स्क्रीन पर शो नहीं होता है तो इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करें, आइए जान लेते हैं। इस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए आप अपने फ़ोन में सेटिंग्स को ओपन करिए। सेटिंग्स को ओपन करने के बाद थोड़ा सा नीचे आइए और आपको मिलेगा स्टेटस बार एंड नोटिफिकेशन का ऑप्शन। तो इस ऑप्शन पर आप क्लिक करिए। क्लिक करके ऊपर मैनेज नोटिफिकेशन या फिर अलाउ नोटिफिकेशन का ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक करिए। जैसे ही क्लिक करेंगे थोड़ा सा वेट करिए। अब उसके बाद आपके फ़ोन के सारे एप्लीकेशंस आ चुके हैं। अब यहाँ पर नीचे स्क्रॉल करेंगे और नीचे आकर आपको मिलेगा फ़ोन, यानी कि आपके फ़ोन का डायलर। इस पर आप क्लिक करिए। क्लिक करके आपको यहाँ पर तीन से चार ऑप्शन मिलेंगे। तो जितने ऑप्शन आएंगे आपके फ़ोन में सारे ऑप्शंस को चालू करिए। तो इस टाइप से सारे ऑप्शंस को चालू करने के बाद बैक आइए। उसके बाद सेटिंग्स में नीचे स्क्रॉल करिए और आपको मिलेगा ऐप मैनेजर या फिर ऐप मैनेजमेंट के नाम से एक ऑप्शन। तो यहाँ पर आपके फ़ोन में सेटिंग्स में नीचे ही आपको मिलेगा ऐप मैनेजर या फिर ऐप मैनेजमेंट के नाम से ऑप्शन। और अगर आपको इस टाइप से नहीं मिलेगा तो आपके फ़ोन में मोर सेटिंग्स का एक ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक करिए। क्लिक करके मिलेगा आपको ऐप मैनेजर, इस पर आप क्लिक करिए। उसके बाद यहाँ पर थोड़ा सा वेट करिए। अब आपके फ़ोन के सारे एप्लीकेशन आएंगे। उसके बाद नीचे आइए। नीचे आकर आपको मिलेगा फ़ोन, तो फ़ोन पर क्लिक करिए। फ़ोन पर क्लिक करके फोर्स स्टॉप पर क्लिक करिए, नीचे ओके करिए। उसके बाद स्टोरेज पर क्लिक करिए, क्लियर डेटा पर क्लिक करिए, नीचे क्लियर पर फिर से क्लिक करिए। उसके बाद बैक आइए, परमिशंस पर क्लिक करिए और जो परमिशन आएंगी यहाँ पर अलाउ करिए। उसके बाद बैक आइए, फिर से बैक आइए। अब ऊपर मोर ऑप्शन मिलेगा या फिर तीन डॉट का ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक करिए। आपको मिलेगा रीसेट ऐप प्रेफरेंसेस, इस पर आप क्लिक करिए और रीसेट ऐप्स पर क्लिक करिए। ये करने से कोई आपका डेटा डिलीट नहीं होगा, बस आपकी एप्लीकेशंस की जो सेटिंग्स होती है वो पहले जैसी हो जाती है, तो कोई डेटा आपका डिलीट नहीं होगा। तो इस पर क्लिक करके रीसेट ऐप्स आप कर सकते हैं। ये सारी सेटिंग्स आप करेंगे, उसके बाद चेक करिए, अब आपका कॉल फुल स्क्रीन पर शो होने लग जाएगा। तो इस टाइप से अपनी प्रॉब्लम को ठीक करें। वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।